हाय गाइस एंड मैं अक्षय भसीन और आज का जो टॉपिक मैं आपको समझाने वाला हूँ वो है एडमिशन एंड कन्फेशन। अब एडमिशन और कन्फेशन का जो ये प्रोविजंस हैं ये आपको Indian Evidence Act के अंदर मिल जाते हैं। अब सेक्शन 17 से लेके सेक्शन 31 हमें डील करता है एडमिशन एंड कन्फेशन से। अब आपको एडमिशन के बारे में, एडमिशन होता क्या, उसकी डेफिनेशन, कौन कर सकता है एडमिशन, उसके जनरल एक्सेप्शंस क्या हैं, ये सारे तो आपको मिल जाएँगे हमारे Indian Evidence Act में। पर कन्फेशन की डेफिनेशन आपको इस एक्ट में नहीं मिलेगी, पर आपको उससे रिलेटेड प्रोविजंस मिल जाएँगे। तो हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले एडमिशन से। यार एडमिशन होता क्या है बेसिकली, व्हाट इज एडमिशन? तो सेक्शन 17 के अंदर एविडेंस, Indian Evidence Act के हमें एडमिशन को डिफाइन किया गया है कि एनी स्टेटमेंट आइदर ओरल या फिर डॉक्यूमेंट्री और इन इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म दिया जा रहा है जो इन्फर कर रहा है किसको, फैक्ट एंड इश्यूज और रेलेवेंट फैक्ट्स। मतलब जो हमारे केस के रेलेवेंट फैक्ट्स हैं, जो हमारे मेन फैक्ट्स हैं, जो उस केस के जो हमें सर्कमस्टांसेस को डील करते हैं, वो फैक्ट्स, रेलेवेंट फैक्ट्स को जो इन्फर करता है वो होता है एडमिशन। अब इसका एक जनरल रूल है जो है सेल्फ हार्मिंग, जो इस एडमिशन वर्ड को बाकी अलग जितने भी आपके ये स्टेटमेंट्स हम लेते हैं 161 या एटसेट्रा जो भी आपके हैं उससे डिफर करता है, वो है इसका general rule of that is self harming. तो जो सेल्फ हार्मिंग का है इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि जो एडमिशन होगा आपका वो सेल्फ हार्मिंग होना चाहिए, मतलब कि वो आपके अगेंस्ट होना चाहिए। यूजुअली क्या होता है कि व्यक्ति जब अपनी कोई भी स्टेटमेंट देता है तो वो अपने बचाने के लिए भी दे सकता है कि कोई भी बात आई कि यार ये ये हुआ और मैंने ऐसे ऐसे देखा, पर मैं, मैंने मतलब मेरा उसमें कोई रोल नहीं था, मैं अपने आप को बचाने के लिए कोई चीज दे रहा हूं। पर एडमिशन का जो मेन जनरल रूल है दैट इज सेल्फ हार्मिंग, कि जो एडमिशन होता है वो सेल्फ हार्मिंग होना चाहिए, मतलब वो आपके खिलाफ इस्तेमाल करी जानी चाहिए। It should be against the person who makes the admission. तो ये हमने समझ लिया कि सेल्फ हार्मिंग होना चाहिए, पर केस, कुछ केसेस के अंदर ये सेल्फ प्रिजर्विंग भी हो सकता है, वो इसके जनरल एक्सेप्शन है, वो हम बाद में बात करेंगे उस पर। तो पहले हम बात करते हैं कि एडमिशन हमने डिफाइन कर दिया कि सेक्शन 17 में कि एडमिशन होता क्या है, एनी स्टेटमेंट, ओरल, डॉक्यूमेंट्री और in electronic forms which infer relevant facts और फैक्ट एंड इश्यूज। अब हम बात करते हैं कि एडमिशन हम कब कर सकते हैं। एक प्लस पॉइंट जो है एडमिशन का कि आप एडमिशन कभी भी कर सकते हैं।
Before the trial during the trial आप एडमिशन कर सकते हैं। और एडमिशन कौन कर सकता है, इसके बारे में हमें पता चलता है सेक्शन 18, 19, 20 के अंदर। अब ये कहते हैं कि यार एडमिशन कौन कर सकता है, तो admission can be done by party to suit. अब पार्टी टू सूट जो है आइदर सुइंग और सूट, तो इसमें क्या है कि पार्टी कौन हो सकती है, वो पार्टी हो सकती है या तो आपका complainant in the case of non cognizable cases या फिर एक्यूज्ड। तो दो पार्टीज हमने बात करी, accused and complainant in the case of non cognizable cases, ये दो पार्टी हो सकती है। अब हम बात करते हैं दूसरा, एजेंट कर सकता है। अब who can be an agent, अब एजेंट कौन हो सकता है इस केस में, तो एजेंट की हम बात कर रहे हैं तो it can be, he can be either advocate और सॉलिसिटर, या फिर कोई पार्टनर, या फिर कोई ministry, minister of the government, या आपके एजेंट्स हो सकते हैं। अब एजेंट्स कौन नहीं हो सकते, कोई भी गार्जियन आपका हो गया, या फिर आपका कोई को डिफेंडेंट हो गया, ये आपके एजेंट नहीं हो सकते। या फिर कोई ऐसा व्यक्ति जिसका कोई इंटरेस्ट हो, अब वो पेक्यूनरी इंटरेस्ट भी हो सकता है, मतलब पैसों के लेन देन का भी कोई इंटरेस्ट हो, पैसे का भी कोई इंटरेस्ट हो सकता है, या फिर नॉन पेक्यूनरी इंटरेस्ट भी हो, मतलब पैसे के अलावा भी कोई इंटरेस्ट हो सकता है। तो हम बात करें कौन कौन कर सकते हैं, उसमें आपके आगे पार्टी टू सूट, या फिर आपका एजेंट हो गया, या फिर आपका कोई ऐसा व्यक्ति हो गया जिसका कोई इंटरेस्ट है उसमें। तो अब एक एग्जाम्पल लेकर इसकी हम बात करें तो हम कहते हैं कि एक, एक व्यक्ति है ए, अ पर्सन is, एक, एक व्यक्ति हो गया आपका ए। अब उसने बी को एक घोड़ा बेचा और बी ने पूछा कि क्या ये घोड़ा जो है ये ठीक ठाक है या नहीं। बी ने किससे पूछा, ए से, कि क्या ये घोड़ा ठीक ठाक है या नहीं। तो ए ने बी को ये जवाब दिया कि ये सवाल तुम सी से पूछ लो, क्योंकि सी को इस घोड़े के बारे में ए टू जेड सब कुछ पता है। तो जो ये स्टेटमेंट होगी सी की, वो होगी आपकी एडमिसिबल। ये जो हमने अभी पढ़ा कौन कौन हो सकता है, पार्टी, एजेंट और आपका ये इंटरेस्ट, इंटरेस्टेड पर्सन। तो यस, जो हमने सी, जो इसमें व्यक्ति है, जो ए ने कहा कि आप सी से पूछ लीजिए कि सी को पता होगा, तो जो सी व्यक्ति है वो आपका जो उसकी स्टेटमेंट होगी वो एडमिसिबल होगी इसमें, तो उसका एडमिशन माना जाएगा। अब एक क्वेश्चन और उठता है कि क्या जो प्लीडर है, जो प्लीडर है, क्या अगर वो कोई अपने, जो आपका जो उसका क्लाइंट है उसके लिए कोई एक अपनी स्टेट एडमिशन देता है तो क्या वो माना जाएगा नहीं माना जाएगा? तो एक पहले तो मैं बताऊँगा कि हाँ जी वो माना जाएगा, और इसको एक सपोर्ट एक केस भी आया था आपका एम्परर वर्सेस बंसीलाल गंगाराम का केस, 1928 का ये केस है बॉम्बे का, जिसके अंदर क्लाइंट की ओर से यदि जो आपका ये प्लीडर है कोई चीज एडमिट करता है, किसको, फैक्ट्स को एडमिट करता है, तो वो चीज जो एडमिशन है उससे जो उसका क्लाइंट होगा वो भी बाउंड हो जाएगा। मतलब कि उसका जो एडमिशन होगा, जो प्लीडर का एडमिशन होगा, उस एडमिशन से जो क्लाइंट होगा वो भी बाउंड हो जाएगा। तो इसके अंदर अब आपका पार्टी टू स्यूट आ गया, हमने पढ़ लिया, एजेंट पढ़ लिया, इंटरेस्ट पढ़ लिया जो इंटरेस्टेड पर्सन हैं, और प्लीडर की एडमिशन भी इसमें मानी जाती है। अब हम बात करते हैं ओरल स्टेटमेंट की। अब इसमें एक हम जब हमने इसकी डेफिनेशन पढ़ी उसमें कहा था कि जो ओरल स्टेटमेंट है वो भी एडमिशन हो सकता है। अब क्या होता है, कई बारी इसके अंदर जो एक मैं आपको एक्सेप्शन बताना चाह रहा हूं वो है हियरसे एविडेंस का एक एक्सेप्शन जो आपको इसके अंदर मिलता है कि अब कई बार क्या होता है कि किसी व्यक्ति ने कोई ओरल स्टेटमेंट दी, बाद में उसने वो डिनाई कर दिया। पहले उसने वो ओरल स्टेटमेंट दी पर बाद में उसने वो डिनाई कर दिया। तो अब इट कैन बी प्रूव्ड, मतलब उसने तो वो डिनाई कर दिया, बट उसका जो वो वाक्य है, जो उसका जो वो पार्ट है, जो उसका वो एडमिशन था, ओरल स्टेटमेंट थी, वो प्रूव हो सकती है किससे, किसी अदर, किसी और व्यक्ति से जिसने वो बात सुनी हो। तो ये एक एक्सेप्शन है किसका, हियरसे एविडेंस का। तो हमने ओरल स्टेटमेंट की बात भी कर ली कि ओरल स्टेटमेंट में यदि कोई व्यक्ति एक बार देता है, बाद में डिनाई करता है, तो यस किसी और व्यक्ति ने जिसकी उसकी बात सुनी हो उसकी बात मानी जाएगी और वो एडमिसिबल होगा इसके अंदर। हम एक और बात करते हैं इसकी एविडेंट्री वैल्यू। अब एविडेंट्री वैल्यू की बात करें तो एक सीधा सा वर्ड है, वो है जो एडमिशन की एविडेंट्री वैल्यू है वो है नॉट कंक्लूसिव। आप सिर्फ एडमिशन के बेसिस पे जजमेंट कंक्लूड नहीं कर सकते हैं। आपको एडमिशन को अगर आपको प्रूव करना है तो आपको उसके ऊपर एक सपोर्टिव एविडेंस की जरूरत है। तो admission is not a conclusive evidence but it is a substantive evidence. तो इसकी जो एविडेंट्री वैल्यू है वो है सब्सटैंटिव एविडेंट्री वैल्यू। तो एडमिशन जो है हमने समझ लिया, 17 में उसका डिफाइन किया गया है, 18, 19, 20 में हमें पता चलता है कि कौन एडमिशन कर सकता है। अब एक क्वेश्चन आता है, डेथ डेट किसी पर्सन का है, अब उसके ऊपर एक क्वेश्चन उठा, जो एक केस है जिसको एक सपोर्टिंग केस मैं आपको बताना चाहूंगा, जो केस है that is the Basant Singh versus Janki Singh case is of 1967, जिसके अंदर क्या हुआ कि एक व्यक्ति की डेथ डेट के ऊपर क्वेश्चन उठा। अब डिफेंडेंट के ऊपर ऑलरेडी दो केस, दो स्यूट चल रहे थे, एक स्यूट पहले चल रहा था, एक और स्यूट बाद में चला। अब उसमें हुआ क्या कि पहले स्यूट में उसने कोई और डेट बताई, पर ऑन the other case एक दूसरा सूट चल रहा था जिसके अंदर उसने उस डेट को डिनाई कर दिया कि जी ये है ही नहीं। तो कोर्ट ने इसमें यह हेल्ड करा कि जो उस व्यक्ति ने एडमिशन दिया है स्यूट वन में, फर्स्ट स्यूट में जो एडमिशन दिया है, जिसने उसको साइन किया है, जिसने उसको वेरीफाई किया है, it may be used, it may be used, इसमें वर्ड यूज किया था कोर्ट ने मे बी, तो वो यूज कर सकते हैं, it's not you know necessary कि वो यूज करेंगे ही, कर सकते हैं। और इसमें कहा था कि it is not a conclusive evidence की यस वो यूज किया ही जाएगा। It is open to the party to prove कि जो वो है, जो उन्होंने, अ, डेथ रेट जो भी वो सेकंड में डिनाई कर रहा है वो उसको सही प्रूफ करे। ऑपोजिट पार्टी के पास ये पूरा पूरा उस समय राइट होता है, वो ओपन है कि अपनी बात को प्रूफ करे। तो हम बात करते हैं, हमने इसके एडमिशन की बात कर ली, अब हम बात करते हैं एडमिशन के एक्सेप्शंस जो हैं, कब वो सेल्फ हार्मिंग ना होकर सेल्फ प्रिजर्विंग होंगे और वो माने जाएँगे। अब हम बात करते हैं एक्सेप्शन जो दिए हैं सेक्शन 21 के अंदर। सेक्शन 21 में सीधे सिर्फ तीन क्लॉजेज हैं जिनके ऊपर बात होती है, जिसके अंदर जो आप एडमिशन आप अपने बचाने के लिए भी आप देते हैं, सेल्फ प्रिजर्विंग भी देंगे, तो वो एडमिशन आपका माना जाएगा। यूजुअली इसका जनरल रूल क्या होता है कि सेल्फ हार्मिंग होना चाहिए, बट सेक्शन 21 के अंदर यदि वो सेल्फ प्रिजर्विंग भी है तो वो माना जाएगा। अब पहला क्या है कि कोई भी ऐसी स्टेटमेंट जो सेक्शन 32 को डील करती हो। अब सेक्शन 32 क्या है, ये उन व्यक्तियों की स्टेटमेंट की बात करता है जो व्यक्ति या तो मर चुके हैं, या फिर जो व्यक्ति मिल नहीं रहे हैं, जो व्यक्ति या फिर, अ, इनकैपेबल है कोर्ट आने के लिए। तो इन व्यक्तियों की ये बात, अ, की जाती है सेक्शन 32 में, जहाँ पर आपका ये एविडेंट्री वैल्यू, इसकी जो आपकी एडमिशन है या आपका, अ, सेल्फ प्रिजर्विंग हो तब भी माना जाएगा। सेकंड बात करते हैं कि when it consist of, uh, you can say a statement of existence of any bodily feeling और स्टेट ऑफ माइंड। अब इसका मतलब क्या है कि आपने जब कोई स्टेटमेंट दी उस समय जो आपका स्टेट ऑफ माइंड था वो सही होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल जो इसका मैं एक देता हूँ कि जब आपने कोई प्रॉपर्टी, आपने कोई एक, अ, मोबाइल फोन खरीदा जो आपको शायद लगा कि ये स्टोलन हो सकता है, पर आपने उसको किसी और व्यक्ति को बोला कि प्लीज गेट इट चेक कि क्या ये स्टोलन है या नहीं, तो आपने उस तरह से आपकी कोई मेलाफाइड इंटेंशन नहीं थी, आपने उसको ड्यूली चेक करवाया, बट लेटर ऑन वो पता चलता है कि yes it is a stolen product. तो जो आपकी स्टेटमेंट है जो आप देंगे कि यार मैंने उस समय ये चेक कराया, ये आपकी स्टेटमेंट क्या है, सेल्फ प्रिजर्विंग है, तो यस ये स्टेटमेंट आपका क्लॉज 2 के अंदर फॉल करता है और यस ये सेल्फ प्रिजर्विंग भी है एंड यस ये एडमिसेबल भी है। और इसका जो क्लॉज 3 है वो सीधा ये कहता है कि कोई भी ऐसी स्टेटमेंट, अदर स्टेटमेंट जो रेलेवेंट हो तो वो आपका एडमिसिबल और सेल्फ प्रिजर्विंग हो तो माना जाएगा। और इसका एग्जांपल है, अगर आपकी हम कन्फेशन की बात करें तो कन्फेशन इसमें आपका डील करता है 21 क्लॉज थ्री से। तो हम कन्फेशन के ऊपर हम अगली आपके नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको उसके ऊपर बताऊँगा कन्फेशन कैसे इससे डील करता है। तो ये आपका एडमिशन था एंड I hope आपको एडमिशन अच्छे से क्लियर हो गया हो। And if you like my video please do like and subscribe. Thank you.